हेलो दोस्तों इस विडियो सत्र में आपका स्वागत है इस सत्र में हम जिस विशय को कवर करने जा रहे हैं वह है आधुनिक आवर्त सारणी की प्रवृत्ती Trends in the Modern Periodic Table हम एक एक करके संयोजक्ता, परमानु साइस, धात्विक एवं अधात्विक गुणधर्म के बारे में चर्चा करेंगे आईए सबसे पहले संयोजक्ता प्रवृत्ती से शुरुवात करते हैं आवर्त में बाई से दाई और जाने पर तत्तों में संयोजक्त इलेक्ट्रोनों की संख्या एक से बढ़कर आठ हो जाती है और इसलिए इन संयोजक्त इलेक्ट्रोनों की संख्या से उनकी संयोजक्ता पाई जा सकती है इसलिए प्रत्य चोटे आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की सैयों जक्ता एक से बढ़कर चार हो जाती है और फिर घटकर शून्य हो जाती है आप जानते हैं कि किसी भी तत्व की सैयों जक्ता उसके परमानों के सबसे बाहरी कोश में उपस्थित सैयों जक्ता इलेक्ट्रोनों की संख्या से निर्धारित होती है अब समूह में तत्वों की सैयों जक्ता के बारे में बात करते हैं आवर्त सारणी के एक समूह के सभी तत्व में संयों जक्ता इलेक्ट्रोनों की समान संख्या होती है उदाहरण के लिए आवर्त सारणी के समूह एक के सभी तत्व जैसे लिथियम, सोडियम और पोटाशियम के प्रत्येक परमाणू में एक सैयों जक्ता एलेक्टरॉन होते हैं समूह एक के तत्वों लिथियम, सोडियम और पोटाशियम के परमाणूँ में एक सैयों जक्ता एलेक्टरॉन होते हैं और इसलिए उनकी सैयों जक्ता एक होती है समुह दो के सभी तत्वों में दो सईयों जक्ता एलेक्टरॉन होते हैं और इसलिए उनकी सईयों जक्ता दो होती है समुह तेरा की सईयों जक्ता तीन है समुह पंदरा की सईयों जक्ता तीन है समुह सत्रा की सईयों जक्ता एक है आईए अब एक आवर्त में विभिन पर्मानू के साइज के बारे में चर्चा करते हैं आधुनिक आवर्त साननी के आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर पर्मानू का साइज घटता जाता है जैसे ही हम किसी आवर्त में बाएं से दाएं बढ़ते हैं तत्वों की परमानू संख्या बढ़ती जाती है जिसका अर्थ है कि परमानूं में प्रोटॉन और इलेक्ट्रोनों की संख्या बढ़ती जाती है नाभिक पर बड़े धनात्मक आवेश के कारण इलेक्ट्रोनों को नाभिक के अधिक निकट खीचा जाता है और पर्मानू का आकार घट जाता है इस प्रकार किसी भी आवर्त में चार धातू पर्मानू जैसे लिथियम, सोडियम, पोटाशियम आदी आकार में सबसे बड़े हैं जबकि हैलोजन पर्मानू जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन आदी आकार में सबसे छोटे हैं अब समूहों में तत्वों के पर्मानु साइज पर चर्चा करते हैं आप देखेंगे कि समूह में उपर से नीचे जाने पर पर्मानु का साइज बढ़ता है इसलिए सबसे छोटा पर्मानु साइज का समूह के शीर्ष पर पाया जाएगा जबकि सबसे बड़ा पर्मानू साइज समूह के सबसे निचले हिस्से में पाया जाता है आईए देखते हैं इस प्रवृत्ती की वज़ा क्या है जब हम आवर्त सारणी के एक समूह में उपर से नीचे की ओर बढ़ते हैं तो इलेक्ट्रोनों का एक नया कोश हर कदम पर पर्मानूं में जोड़ा जाता है इस तरह पर्मानूं में इलेक्ट्रोन के कोशों की संख्या धीरे धीरे बढ़ती है जिसके कारण पर्मानूं का साइज भी बढ़ता है अब हम पहले एक आवर्त में धातू एवं अधात्विक प्रवृत्ती पर चर्चा करेंगे किसी आवर्त में बाई से दाई जाने पर तत्तू का धात्विक गुण धर्म कम हो जाता है और साथ ही साथ अधात्विक गुण धर्म बढ़ता जाता है अवर्तसारणी के बाई और हमारे पास धातू है और दाई और हमारे पास अधातू है धातूओं और अधातूओं के बीच में कुछ तत्व होते हैं ये एक टेड़ी मेड़ी रेखा बनाते हैं जो धातूओं को अधातूओं से अलग करते हैं इस रेखा पर आने वाले तत्व बोरॉन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सनेक, एंटिमनी, टेल्यूरियम, एवं पोलोनियम, धातू एवं अधातू दोनों के गुण धर्म प्रदर्शित करते हैं। इसलिए इन्हें अर्ध धातू या उपधातू, मेटलोईड कहते हैं। अर्थात वे प्रकृती में इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं। दूसरी और अधातू, इलेक्ट्रो नेगेटिव हैं। वे इलेक्ट्रोनों को प्राप्त करके आबंद बनाते हैं। आईए, अब समूहों में धातू और अधात्विक प्रवृत्ती पर चर्चा करते हैं। आवर्त सारणी के एक समूह में नीचे जाने पर तत्वों में धातू प्रवृत्ती बढ़ती जाती है। उदाहरण के लिए, जब हम समूह एक में नीचे जाते हैं, तो धातू प्रवृत्ती लीथियम से फ्रेनिश्यम तक बढ़ती जाती है। इन प्रवृत्तियों से हमें इन तत्वों से बने ओक्साइडों की प्रकृती का भी पता चलता है क्योंकि धात्वों के ओक्साइड चारकिय तथा अधात्वों के ओक्साइड सामान्य तह अमलिय होते हैं दोस्तों, इस वीडियो में हमने आधुनिक आवर्त सारणी की प्रवृत्ती, Trends in the Modern Periodic Table का अध्येयन किया.